मोदी सरकार देश के लोगों को एक बड़ा तोहफा देने जा रही है। माना जा रहा है कि फरवरी में अंतरिम बजट के दौरान मोदी सरकार इस अनूठी घोषणा का ऐलान कर सकती है। यह तोहफा है यूबीआई यानी यूनिवर्सल बेसिक इनकम। इसके तहत परिवार के हर सदस्य के खाते में एक निश्चित रकम डाली जाएगी। यह कॉन्सेप्ट दुनिया के कई देशों में है, जहां बेरोजगार लोगों को सरकार कुछ पैसा देती है ताकि वो अपनी जरूरत के कुछ खर्चे पूरे कर सके। फिलहाल मोदी सरकार ने विभिन्न मंत्रालयों से यह प्रस्ताव मांगा है कि क्या शुरू में इसे सिर्फ किसानों के लिए लागू किया जाए या फिर सभी को इसके दायरे में लाया जाए। यूनिवर्सल बेसिक इनकम स्कीम के तहत सरकार देश के हर नागरिक को बिना शर्त एक तय रकम देती है। कुछ खास तबकों जैसे गरीबी रेखा के नीचे रहने वालों को अगर ये सुविधा दी जाती है तो इसे पार्शियल बेसिक इनकम कहते हैं। साल 1967 में मार्टिन लूथर किंग जूनियर ने गारंटीड इनकम का आइडिया दिया ताकि आय की असमानता कम हो सके। वैसे ये एक सरकारी योजना है जिसके तहत किसी देश की सरकार अपने हर नागरिक को हर महीने एक निश्चित रकम देती है। शिवराज सरकार के दौरान मध्य प्रदेश की एक पंचायत में पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर ऐसी स्कीम को लागू किया गया था, जिसके नतीजे काफी अच्छे आए। साल 2010 से 2016 तक चले इस प्रोजेक्ट के तहत लोगों और बच्चों को हर महीने एक निश्चित रकम दी गई। इसकी फंडिंग यूनिसेफ ने की थी और हर महीने पैसा लोगों के बैंक अकाउंट में पहुंचा। इसके बाद कई एनजीओ ने सर्वे कर बताया कि इस योजना से लोगों की जिंदगी में बदलाव आया। विश्व के कई देश अलग अलग स्तर पर अपने नागरिकों को ये सुविधा दे रहे हैं। इनमें साइप्रस, फ्रांस, अमेरिका के कई राज्य, Brazil, Canada, Denmark, Finland, Germany, Netherland, Ireland, Luxembourg, Sweden, Switzerland और यूनाइटेड किंगडम शामिल हैं। सरकार ने विभिन्न मंत्रालयों से राय मांगी है कि यूनिवर्सल बेसिक इनकम में किसे शामिल किया जाए और इसकी न्यूनतम इनकम सीमा क्या होगी। सरकार जल्द ही इस पर पैनल गठित कर सकती है। जिन राज्यों में किसानों के लिए बेसिक इनकम मॉडल लागू किया गया है, सरकार उसका भी स्टडी कर रही है।